नमस्कार, स्वागत है आप सभी बच्चों का CDP by Aanchal पर। ये वीडियो एप्लीकेशन की जो एक क्लास हमारी 41 की, जिसमें कुछ इशू आ गया था, उसको कवर अप करने के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। इसमें जो भी बच्चे YouTube पर इस वीडियो को देखेंगे उनको भी इस बात का आइडिया होगा कि एप्लीकेशन पर किस प्रकार आप लोगों को कोर्स करवाया जा रहा है। ये प्योरली NIOS based course है, जहां पर आप लोगों को 2018 से लेकर जो पेपर का ट्रेंड हमारा NIOS के ऊपर आया उसको लेकर स्पेशली डिज़ाइन कोर्स है। आप लोगों के अब तक के जितने भी पेपर हुए ऑनलाइन हुए, कुछ पेपर आप लोगों के 2018 में ऑफलाइन हुए, सभी में किस किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए, वो प्रश्न कहाँ से बनाए गए, वो सभी बातों को मैं यहाँ आपको बताकर चलती हूँ। यहाँ मैंने खास कोशिश करी है कि आप लोगों को इतना ट्रांसपेरेंसी के साथ लेकर चलूं कि जो मैं पढ़ा रही हूँ कंटेंट, वो कंटेंट कहाँ से है, उसी पेज नंबर्स के ऊपर कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चन आए हुए हैं। अब वीडियो को शुरू करते हैं टॉपिक को लेकर। हमारा टॉपिक Personality के इस सब टॉपिक को लेकर है, जिसमें हमें सबसे पहले अल्फ्रेड एडलर को पढ़ना है। यहाँ पर मुख्य जो है साइकोलॉजिस्ट, इनका काम Personality में खास लिया गया है। एक नाम अल्फ्रेड एडलर, जो आप लोगों ने पहले के एलिजिबिलिटी एग्जाम्स में नहीं सुना होगा। एक नाम आप लोगों का सिगमंड फ्रायड का है, जिनके बारे में आप लोग काफी परिचित होंगे, काफी लोगों को इसके बारे में पता होगा। एक काम यहाँ पर कार्ल युंग का है और यहीं पर एक काम आप लोगों का कार्ल रोजर्स का है। ये मैंने टेबल इसलिए बनाया है ताकि आप लोगों को ये पता चले कि इनकी साइकोलॉजी को लेकर इन्होंने एक खास साइकोलॉजी के ऊपर काम किया। तो जहां पर अल्फ्रेड एडलर की बात करते हैं तो इन्हें हम इंडिविजुअल साइकोलॉजी के जन्मदाता मानते हैं। इंडिविजुअल साइकोलॉजी मायने जिसे हम व्यक्तिगत मनोविज्ञान कहते हैं, व्यक्तिगत मनोविज्ञान। दूसरा नाम सिगमंड फ्रायड का है, जिन्हों हम साइको एनालिटिकल, एक हमारा Personality का एक ऐसा अप्रोच है जिसे हम साइको एनालिटिकल कहते हैं, जिनमें सिगमंड फ्रायड ने माना है कि सबसे बड़ा रोल हमारी Personality में हमारे माइंड का अनकॉन्शियस पार्ट का है, यानी कि मन का अचेतन भाग, अचेतन मन। कार्ल युंग जो है, इनका जो काम है इसे हम एनालिटिकल साइकोलॉजी यानी कि इसे हम क्या कहते हैं, विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान।
विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान। यहाँ पर कार्ल युंग का काम जो है वो काफी हद तक सिगमंड फ्रायड से मेल भी खाता है, पर चाहे एडलर की बात हो, कार्ल युंग की बात हो, कार्ल रॉजर्स की बात हो, together they all make a group of neo Freud. इन सभी लोगों ने जीवन में लिबिडो की भूमिका पर सवाल उठाया, जिस लिबिडो को सिगमंड फ्रायड के सिद्धांत का मुख्य आधार माना गया। बहुत से मनोवैज्ञानिकों ने उनके इस तथ्य को नकार दिया। So many of the psychologists, they all started a new thought of psychology that was based on anti-libido type. उन लोगों को एक नया नाम दिया गया, नव या नियो फ्रायड ग्रुप। तो एल्फ्रेड एडलर कहें, कार्ल युंग कहें, कार्ल रॉजर्स कहें, ये सभी नियो फ्रायड ग्रुप के थे। इसके अलावा और भी कई नाम हैं जिनके बारे में आप लोगों को सिर्फ उनकी दी गई टर्म्स के बारे में पता हो, तो वो नाम भी मैं साथ में लिखवा के चलूंगी इन केस अगर क्वेश्चन वहां से आए। मेरी हमेशा कोशिश होगी कि जो भी NIOS का कंटेंट है उसमें जहां जहां पे कुछ बातों को एलैबोरेट करना हो वो मैं करवाती आई हूँ आप लोगों को, ताकि आपका चाहे NIOS को पूरी बारीकी से पेपर बनाते समय फॉलो किया जाए या उससे हटकर भी कुछ पूछा जाए तो आप लोगों को सभी कुछ आता हो। अब शुरू करते हैं अपना काम इंडिविजुअल साइकोलॉजी को लेके, लेकिन यहाँ कार्ल रॉजर का काम रह गया है तो उनका भी लिख देती हूँ। इन्होंने स्वयं मनोविज्ञान पे काम किया। जितने मैंने पेजेस आप लोगों को बोले हैं 4 से 6, या अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि ये जो आपका यूनिट 3 है ये आपके लिए 2 नंबर आपको दिलवा सकता है। इस 2 नंबर में क्या क्या चीजें आप लोगों के लिए आ सकती है, या तो आपको यहाँ पे पूछा जाता है कि जो काम हमारा इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट का दिया गया कार्ल युंग के द्वारा, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो काम आपका कार्ल युंग का है, जिसमें आप लोग केवल पढ़े हैं कि इंट्रोवर्ट कौन है, जो लोग थोड़े शाय हैं, जो अपने में रहते हैं। पर इसके अंदर जो प्रश्न पूछा जाता है वो कुछ ऐसे पॉइंट है जो आप लोगों ने पढ़े नहीं होंगे, लेकिन जो बच्चे NIOS को पढ़ रहे हैं उनको इसके अंदर 12 पॉइंट का डिफरेंस आपकी किताब में दे रखा है। पेज नंबर 2 और 3 को अच्छे से देख लेंगे तो आपको वो डिफरेंस मिल जाएगा, उसमें से क्वेश्चन आप लोगों को आता है। उसके अलावा भी मैं युंग का थोड़ा काम और डिटेल में कराऊंगी, क्योंकि बुक में फिर वो काम थोड़ा सा ना ऑर्गेनाइज वे में नहीं है, थोड़ा हटकर फिर अलग दिया गया है। वहां से क्वेश्चन आता है, एडलर से क्वेश्चन आता है आप लोगों को, और एक सेल्फ कंसेप्ट को लेकर कार्ल रॉजर का काम है।
कार्ल रॉजर का काम है। और अगर सिगमंड फ्रायड की बात कहूँ तो बेटा सिगमंड फ्रायड का काम तो बहुत बड़ा है, लेकिन आपके पेपर में जो चीज पूछी जानी है, साइकोलॉजी अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन यहाँ पर मैं केवल आप लोगों के पीआरटी के पेपर को फोकस करते हुए चल रही हूँ, तो जितना आपको करा रही हूँ उससे बाहर आपका पेपर नहीं आएगा। सिगमंड फ्रायड में जहाँ पर आप लोगों के क्वेश्चंस आए हैं वो स्टेजेस को लेकर आए हैं, जो इन्होंने मनोलैंगिक अवस्थाएं दी हैं उनके ऊपर प्रश्न है। फिर भी मैं चाहूंगी कि हम सिगमंड फ्रायड को थोड़ा अच्छे से पढ़ लें। तो शुरुआत कर रही हूँ आपके एल्फ्रेड एडलर से। एल्फ्रेड एडलर का जो भी काम है वो मैं आप लोगों को पॉइंट्स वाइज करवाऊंगी, क्योंकि पॉइंट्स में आपको जल्दी याद होगा। सबसे पहली बात जो मैंने अभी लिखी कि ये व्यक्तिगत मनोविज्ञान यानी कि इंडिविजुअल साइकोलॉजी के फादर कहलाए, व्यक्तिगत मनोविज्ञान के जन्मदाता। इन्होंने मेन इस बात पर बल दिया कि जीवन में लिबिडो ही हमारा उद्देश्य नहीं, क्योंकि नियो फ्रायड ग्रुप के हैं तो लिबिडो को नकारा है, जीवन में लिबिडो ही हमारा उद्देश्य नहीं, तो फिर हमारा उद्देश्य क्या होगा? यहाँ इन्होंने इस बात को बहुत क्लियरली दिया है कि हमारा जीवन में उद्देश्य है जीवन में सुपीरियॉरिटी को पाना, जीवन में सुपीरियॉरिटी को पाना। अब ये बात अगर इस तरीके से है कि हमें सुपीरियॉरिटी को पाना है तो फिर हमें है क्या? इनका मानना है कि प्रत्येक व्यक्ति में, इनका मानना है कि बचपन से ही हमें इस प्रकार रखा जाता है कि बचपन से ही हमें निर्भर होना या अपर्याप्त होना, निर्भर या अपर्याप्त, जिसे आप इंग्लिश में कहते हैं feeling of being dependent and inadequate, and inadequate ही रहती है। और व्यक्ति सारी उम्र, और व्यक्ति सारी उम्र इस से उत्पन्न, इस अपर्याप्तता, इस इनएडिक्वेसी से उत्पन्न इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को जीतना चाहता है, जिसे हीन ग्रंथि कहते हैं। इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से जीतना चाहता है, और अगर वो जीतेगा तभी उसके अंदर सुपीरियॉरिटी आएगी। यहाँ पर खास एक लाइन लिखी गई है कि डेमोसिन्स नाम का व्यक्ति जो कि तुतलाता था, अब अगर वो तुतलाता है तो उसके अंदर बहुत सी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी होगी, क्योंकि इनका मानना है कि हमारी जीवन शैली में कई चीज़ों की प्रधानता होती है। एक होता है हमारा अंदर का स्वयं, यानी कि हमारा इनर सेल्फ, और दूसरा होता है हमारे बाहर की ताकतें, जो भी हमारी सोशल फोर्सेस हैं। इन दोनों का इंटरैक्शन हमारी लाइफ को एक उद्देश्य, एक गोल देता है, और उस गोल को इन्होंने नाम दिया फिक्शनल फाइनलिज्म। ये टर्म भी पेपर में पूछी जा सकती है, लेकिन ये टर्म आपकी बुक में नहीं लिखी गई है, लेकिन ये कंसेप्ट बन जाता है कि फिक्शनल फाइनलिज्म की बात किन्होंने की है। हिंदी में अगर हम कहें तो मैं इसका सिर्फ ट्रांसलेशन ही करके दे रही हूँ, काल्पनिक पूर्णता की बात। फिक्शनल फाइनलिज्म का मतलब है जब हम जीवन में अपना कोई गोल फिक्स कर लेते हैं कि हमें जीवन में आगे क्या बनना है, जिससे हमारे अंदर की हीन भावना खत्म हो जाए, कर लेते हैं ताकि हम अपने अंदर की हीन भावना को हटा सकें, हीन भावना को हटा सकें। इस कारण सभी की अलग अलग जीवन शैलियां होती हैं, सभी की अलग अलग जीवन शैलियां होती हैं। अब किसी के लिए इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स किसी चीज को लेकर है, किसी को किसी चीज को लेकर हो सकता है, किसी को अपनी गरीबी को लेकर है, किसी को अपनी लुक्स को लेकर है। तो हर इंसान का अपना अपना होता है। तो उसी चीज को कहते हैं कि हमारी जो जीवन शैलियां होती है ये प्रभावित होती है हमारे अपने इनर सेल्फ को लेकर कि मैं कौन हूँ, मैं कैसी हूँ, मेरा स्वयं क्या है, और साथ ही साथ वो सोशल फोर्सेस जो कहीं ना कहीं हमारे सेल्फ कंसेप्ट को भी प्रभावित करती है। तो इसके अनुसार उन्होंने चार प्रकार की जीवन शैलियों की बात करी। अब वो चार प्रकार की जीवन शैलियां क्या है, ये भी चीज बुक में नहीं दे रखी है, पर ऐसा पूछा जा सकता है। बुक में केवल इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की ही बात की गई है, और मैं फिर भी चाहूंगी कि ये चीजें आपको पता हो। एक है आपका गेटिंग टाइप, एक है आपका रूलिंग टाइप, एक है अवॉइडेंस टाइप और एक है socially useful type. Socially useful type Hindi का मतलब है गेटिंग टाइप, जहां पर आप चाहते हैं कुछ पाना। वो पाने का मतलब क्या है? जो व्यक्ति संघर्ष से अपने गोल को पा लेता है, अपने गोल को पाता है, तो ये गेटिंग टाइप स्ट्रगल करते चलेंगे। रूलिंग टाइप किस प्रकार के होंगे? जो बड़े ही एग्रेसिव होंगे, जिनको बस पाना ही पाना है, लेकिन वो हो सकता है कि कुछ चीजों के ऊपर रूल करना चाहे। इसी प्रकार कुछ लोग क्या है, अवॉइडेंस टाइप है। अवॉइडेंस टाइप में क्या होगा, जैसे आप एस्केपिज्म में हैं, यानी कि आप भागना चाहते हैं, प्रॉब्लम को फेस नहीं करना चाहते हैं। तो जो अवॉइडेंस टाइप होंगे, परिहार जिनकी शैली होगी, ये जीवन में मुसीबतों से भागेंगे, जीवन के कष्टों का सामना नहीं करेंगे, बल्कि वहां से भागेंगे। और फिर है सोशली यूजफुल। इन लोगों में काफी हद तक सामाजिकता है, लोगों के साथ मेलजोल बनाने वाले, लोगों के साथ मेलजोल बनाकर आगे बढ़ने वाले, मेलजोल बनाकर आगे बढ़ने वाले। तो मोटा मोटा जो काम आपको पता होना चाहिए एल्फ्रेड के बारे में, एडलर के बारे में, तो मेन यही बातें हैं। इसके अलावा इन्होंने एक खास बात और कही कि Personality में ये बात भी बहुत डिपेंड करती है कि आपका सिबलिंग राइवलरी और आपका फैमिली में बर्थ ऑर्डर क्या है। तो इनका ये मानना था कि जो बच्चे घर में सबसे बड़े होते हैं, यानी कि फर्स्ट बॉर्न चाइल्ड, ये बच्चा अपने आप में काफ़ी मेच्योर होता है, क्योंकि इस बच्चे को बार बार ये एहसास कराया जाता है कि आपने ये नहीं किया, वो नहीं किया। तो इनका मानना है जो वक्त से पहले ही मेच्योर हो जाते हैं वो फर्स्ट बॉर्न चाइल्ड है। जो मिडल वाला बच्चा होता है, क्योंकि उसको पहले ही एक सिबलिंग मिल चुका होता है, तो वो बच्चा सोशलाइज करना सीख जाता है। तो इनको लगता है कि जो सोशली बच्चा बहुत कॉम्पिटेंट है, सामाजिक रूप से जो बहुत अच्छे से मेलजोल बना सकता है, वो मिडल ऑर्डर का चाइल्ड है। और जो बच्चा घर में सबसे छोटा होता है, वो बच्चा अपने आप में डिपेंडेंट होता है, यानी कि हो सकता है उसमें इंफीरियरिटी की भावना ज़्यादा रहे, क्योंकि छोटा बच्चा चाहे कितना ही बड़ा हो जाए, माँ बाप के लिए अभी भी वो छोटा ही कहलाता है। घरों में अलग अलग तरीके के नाम दे दिए जाते हैं और वो नामों से उनको जब बुलाया जाता है तो बड़े होने पर उन्हें वो नामों से पुकारा जाना अच्छा नहीं लगता है।
लेकिन फिर भी हमारे यहाँ पे तो कल्चर से भी प्रभावित होते हैं, तो हम अपने बच्चों को पप्पू, सोनू, मोनू, नन्नू कुछ भी बुला देते हैं, तो ये भी बच्चों के सेल्फ कंसेप्ट को अफेक्ट करता है। तो यहाँ पर एक पॉइंट और लिख रही हूँ पांचवें नंबर पे, इन्होंने इस पे भी बात करी है कि जो व्यक्ति की Personality है, उसकी इंडिविजुअलिटी है, Personality प्रभावित होती है बर्थ ऑर्डर से, प्रभावित होती है birth order and sibling rivalry, जो भाई बहनों में, सहोदरों में एक तरीके की प्रतिद्वंदात्मकता आ जाती है, सिबलिंग राइवलरी। यहाँ पर आप लोगों को अल्फ्रेड एडलर का बस इतना ही पढ़ना है। अब इसके ऊपर क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, हर बार मैं आपको बना के देती हूँ, तो अगर मैंने अभी ये पढ़ाया है तो एग्जाम में कैसा क्वेश्चन बन सकता है। Which of the following is correct? Paper में DSSSB का एक अलग ही स्टाइल है। अब रेगुलर 4 ऑप्शन वाले क्वेश्चन भी आते हैं पर कम आते हैं, ज्यादातर इस प्रकार के आएंगे। Adler gave the term, coined the term inferiority complex. हीन ग्रंथि की बात इन्होंने की है, Adler. Inferiority complex. He discarded libido as prime motive of an individual as his goal in life, as his goal in life. जीवन में लिबिडो की भूमिका को नकारते हैं अल्फ्रेड एडलर, लिबिडो की भूमिका को नकारते हैं। He gave more importance to future aspirations than past. He gave more importance to future aspirations than past. वो भविष्य की संभावनाओं को तराशने की बात करते हैं बजाय कि जीवन के पहले के अनुभवों के बारे में। वो भविष्य में संभावनाओं को तलाशने की बात करते हैं, संभावनाओं को तलाशने में विश्वास रखते हैं बजाय कि बजाय कि गत अनुभवों के, क्योंकि गत अनुभवों की बात कौन करते हैं, ये भी आपके सिगमंड फ्रायड कहते हैं, जिनको लगता है कि आपके जीवन में जो आपके पास एक्सपीरियंसेस होते हैं वो आपके लाइफ में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। क्योंकि सिगमंड फ्रायड का कथन भी आपने सुना होगा, व्यक्ति को जो भी बनना होता है वो शुरू के 5 सालों में बन जाता है। यानी कि जो आपको अपने आरंभिक बचपन में अनुभव मिलते हैं वही आपकी Personality को एक नया आयाम देते हैं, जो आपको अपने आप में अनूठा बनाते हैं। पर सभी ने इसके ऊपर अपना अनुमोदन या अपना अप्रूवल स्टैम्प नहीं दिया है। आपके पास प्रश्न बनता है कि ये जो 3 मैंने आप लोगों को कथन दिए हैं, तो इसका कुछ इस प्रकार से ऑप्शन बनकर पेपर में आप लोगों को मिलते हैं। क्या फर्स्ट प्लस सेकंड सही है, सेकंड प्लस थर्ड सही है, first plus second plus third सही है या ना? तो आपके लिए यहाँ पर आंसर बन जाएगा कि यहाँ पर तीनों ही बातें सही हैं। और जहाँ पर आप लोगों के पास कंटेंट ज़्यादा नहीं होता है आपकी बुक में, वहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन देती हूँ जहाँ पर आपको कंटेंट को क्वेश्चन सप्लीमेंट कर जाए। तो यहाँ पर मैं ज़्यादातर आपको ऑल the above वाले इस प्रकार के क्वेश्चन बना के दूंगी। I hope कि अल्फ्रेड एडलर आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है बेटा आप लोगों का, जहां पर हमें सिगमंड फ्रायड की बात करनी है। मैं इनको ब्रीफ कर रही हूँ। बोर्ड पीडीएफ एप्लीकेशन के बच्चों के पास होगा, वीडियो की जो दिक्कत है वो आप लोगों की यहाँ पे पूरी हो जाएगी। सिगमंड फ्रायड, ऑस्ट्रिया के वेना शहर के सिगमंड फ्रायड, इन्हें हम किसके बारे में, किसके नाम से या किस रूप में जानते हैं? इन्हें हम फादर ऑफ एबनॉर्मल साइकोलॉजी, असामान्य मनोविज्ञान के जनक, जिनका सिद्धांत कहलाया साइको एनालिटिकल थियरी। ये तो हुआ आपका हिंदी में असामान्य मनोविज्ञान के जनक कहलाए। इनकी थियरी जो कहलाई वो psycho analytical theory of personality कहलाई, और इनका जो अप्रोच माना गया वो साइकोडायनामिक अप्रोच माना गया।
मनोगत्यात्मक। इसे साइकोडायनामिक अप्रोच इसलिए कहा गया है कि हमारा, इन्होंने जो माना है कि भाई हमारे माइंड के 3 पार्ट्स हैं, तो वो साइकोडायनामिक में व्यक्ति का जैसे जैसे स्टेज आती है तो कैसे कैसे लिबिडो, जिसको ये मेन मानते हैं, वो अपना स्थान बदलता जाएगा। तो वर्ड है आपका गत्यात्मक, यानी कि गतिशीलता है। तो वो गतिशीलता को अवस्था में दिखाते हैं कि कैसे अवस्थाओं में लिबिडो का स्थान बदलेगा। तो इनका जो मेन कंट्रीब्यूशन माना गया वो इसी चीज को लेकर है कि इन्होंने 5 साइको एनालिसिस के तौर पर साइको सेक्सुअल स्टेजेस ही, जिनका आधार मैंने बताया साइको एनालिसिस होगा, 5 साइको सेक्सुअल स्टेजेस ही। आपके पेपर में जो प्रश्न आएगा वो यहाँ से आएगा, बाकी है इसमें बहुत सारी डिटेल। उसके बाद यहाँ पर इनके काफी सारे कथन हैं, अगर आपने उनके कथनों के बारे में सुना हो तो सिगमंड फ्रायड कहते हैं बच्चे को जो भी बनना होता है, बच्चे को जो भी बनना होता है वह शुरू के 5 वर्षों में बन जाता है, जिसे निर्माण काल कहा गया। वह शुरू के 5 वर्षों में बन जाता है। एक कथन उनका आता है कि किसने व्यक्ति की मन की संरचना को आइसबर्ग से, बर्फ की चट्टान से कंपेयर किया। तो इन्होंने, या इस प्रकार से बनता है किस मनोवैज्ञानिक ने, इन्होंने मन की रचना, मन की संरचना कहें अगर, मन की संरचना को बर्फ की चट्टान से तुलना करके दिया। इनका ये भी मानना है कि हम जीवन में जो भूलना चाहते हैं वही भूलते हैं। हम जीवन में जो भूलना चाहते हैं वही भूलते हैं। और उनकी ये जो बात है ये उनकी ईगो डिफेंसिव मैकेनिज्म में है, जहां पर एक खास है आप लोगों का, जहाँ पे हम कुछ इच्छाओं को दबा देते हैं, उनको भूल जाना चाहते हैं, तो इसको इन्होंने ईगो डिफेंसिव मैकेनिज्म में रिप्रेशन में कहा है, दमन में कहा है।
और साथ ही साथ इनका ये भी मानना है कि जो छोटे बच्चे हैं, नवजात यानी कि शिशुओं में कामुकता की भावना प्रबल होती है, कामुकता की भावना प्रबल होती है। यहाँ पर इस पे ज़्यादा बात करूंगी क्योंकि आपकी बुक में एक वर्ड दे रखा है, कामेच्छा और शिशु कामुकता को दे रखा है, तो ये वर्ड मैं अलग से लिख रही हूँ, आपकी बुक में दिया है शिशु कामुकता, और इंग्लिश में आपको वर्ड मिलेगा इन्फेंटाइल इंस्टिंक्ट या सेक्सुअलिटी, इन्फेंटाइल सेक्सुअलिटी। तो उसके साथ आप इस कथन को रिलेट कर सकते हैं। इसके अलावा सिगमंड फ्रायड का जो काम है उसके अंदर आपके बुक में 3 वर्ड दे रखे हैं कि इन्होंने स्ट्रक्चर ऑफ माइंड किस प्रकार से दे रखा है। तो अभी जैसे मैंने बताया बर्फ की चट्टान के साथ उसकी तुलना की गई, मन की संरचना, इसी बात को हम कहते हैं टोपोग्राफिकल मॉडल ऑफ माइंड। किसने दिया? टोपोग्राफिकल या structure of mind, topographical model of mind, यानी कि मन की स्थलाकृति, मन की स्थलाकृति। इन्होंने इसको बताया कि ये अपने आप में इसके अंदर 3 भाग हैं। अब वो 3 भाग किस प्रकार से हैं, वो ऐसे ही बर्फ की चट्टान से ही अगर हम इसको ऐसे ही करके दिखाए तो इन्होंने सबसे बड़ा भाग माना है 9/10 अचेतन भाग, जिसे कहा गया अनकॉन्शियस माइंड। और यहाँ पर है आपका प्री कॉन्शियस। प्री कॉन्शियस का मतलब है पूर्व चेतन, और ये है आपका कॉन्शियस पार्ट जिसे कहा गया चेतन। तो इनका मानना है कि जो सबसे बड़ा पार्ट है वो अचेतन है, और अचेतन में दबी हुई इच्छाएं ही हमारे चेतन को प्रभावित करती है। तो हमारी Personality में जो हमारा अनकॉन्शियस पार्ट है उसका बहुत बड़ा रोल है।
सिगमंड फ्रायड की अचेतन की बात पर कार्ल युंग ने भी बात करी, तो आपकी बुक में साइड में कहीं दे रखा है कि कार्ल युंग ने भी ये माना है कि Personality के अंदर तीन तत्व हैं। उन्होंने दिया है ego conscious, personal unconscious, collective unconscious. तो जब आपने सिगमंड फ्रायड करें तो आप इन्हीं पेज नंबर में थोड़ा आगे जाएंगे तो आपको कार्ल युंग का भी मिल जाएगा। बेहतर होगा कि आप उन दोनों के स्ट्रक्चर को कॉपी में एक लेफ्ट पर और एक राइट पर एक लाइन ऑफ पार्टीशन डाल के दोनों को बनाएं। पेपर में क्वेश्चन आ सकता है कार्ल युंग को लेकर भी, सिगमंड फ्रायड को लेकर भी। अब यहाँ पर इनका मानना है कि जो ऊर्जाएं यहाँ पर काम करती है, जो एनर्जी काम करती है, कि माइंड में वो कौन सा हिस्सा है, उसको कौन चलाता है, तो उसके लिए यहाँ बात की गई है तीन। पहला है आपका इद्म, जिसको आप इड कहते हैं। दूसरा आपका ईगो, जिसको आप अहम कहेंगे। तीसरा आपका सुपर ईगो, जिसको हम कहते हैं परा अहम। अब ये तीनों कहाँ कहाँ पे काम करेंगे? तो जहां पर हमारा अचेतन मन है, जहां मेनली हमारी दबी हुई इच्छाएं हैं, तो उन दबी हुई इच्छाओं को कभी भी सरफेस पे ला सकता है आपका इद्म, जो कि बहुत प्रबल होता है। ये इद अपने आप में हमारी जो भी प्रवृत्तियां हैं, जो हमारी मूल प्रवृत्तियां हैं, उनको लेकर है, यानी कि जिसको हम अपने इंस्टिंक्ट्स कहते हैं। तो ये जो इड होता है ये छोटे बच्चों में खासकर बहुत ज्यादा प्रबल होता है। तो अगर आपके पास प्रश्न आता है कि छोटे बच्चे में मेनली किसकी प्रधानता होती है, इड की, ईगो की, सुपर ईगो की। यहाँ पे छोटे बच्चे से मैं शिशु कह रही हूँ, तो शिशु की अगर हम बात करें तो वो बच्चा जो रो रहा है, उसको जो चाहिए उसको पाना ही है, तो उस समय उस बच्चे का इड जो है वो सबसे ज्यादा व्यक्तित्व पे हावी हो जाता है। इसीलिए हम कहते भी हैं छोटे बच्चे की जिद बिल्कुल राजा की तरह है, जो पूरी ही करनी होती है। तो ये तीनों ऊर्जाएं अपने आप में क्या है, इड है, ईगो है, सुपर ईगो है। है आपकी मेन जिसको लेकर हम पैदा होते हैं, या जो हमारे अंदर जन्मजात है। तो जन्मजात तो हम में केवल इड ही होता है, ईगो और सुपर ईगो उसी के ही रूप बन जाते हैं। तो जैसे हम बड़े होते चले जाते हैं और जब हमें समाज के बारे में कि भाई हमारे को किस तरह व्यवहार करना है, इनको हम सीखते हैं, तो हमारी इड को थोड़ा सा हम मॉडिफाई करके अगर कहें तो वो ईगो का रूप ले लेती है।
और जब उसके बाद हम थोड़े बड़े होकर ये समझने लग जाते हैं कि मॉरली यानी कि नैतिक स्तर के ऊपर क्या ठीक है क्या बुरा है, तो तब हमें सुपर ईगो का रूप आ जाता है। तो जन्म से ही जो हम में विद्यमान है, तो इन तीनों में अगर मैं कहूँ इद्म में, अहम में, परा अहम में, if I simply ask you what is innate in nature we are born with, is that your id, ego और सुपर ईगो, तो आपका जवाब होगा इद्म। अब इन तीनों में क्या फर्क होता है, तो बेहतर ये होगा कि इनको समझने के लिए आप लोग इसका एक टेबल बनाएं। मेरा हमेशा मानना है कि जितना आप साइकोलॉजी में टेबल्स बना के चीजों को करते हैं, आपकी एनालिटिकल थिंकिंग अच्छी होती है। तो इसी को हम यहाँ करते हैं। इड क्या है अपने आप में, ईगो क्या है और सुपर ईगो क्या है। जहां पर इड है, ये तीनों लैटिन भाषा के शब्द है। अगर इन शब्दों के अर्थ ही आपको पता चल जाए तो half the battle is won, आपको काफी सारा समझ में आ जाएगा। इड जो वर्ड है, इस वर्ड के मायने ही ये है, इट, यह, मुझे यह चाहिए, तो चाहिए तो मैंने पाना ही है। ईगो है आपका अहम, जिसको अगर हम भाषा से देखें, लैटिन भाषा से किससे लिया गया है, आई से। सुपर ईगो, जिसे आप हिंदी में परा अहम कहते हैं, इस वर्ड के मायने ही ये है कि जब आप अपने पेटी इंटरेस्ट, अपनी तुच्छ इच्छाओं से ऊपर ऊपर उठ जाते हैं अपने मैं से, तो आप परा अहम में आ जाते हैं। तो जहां पर इद्म होगा तो वो कुछ ऐसा है जो मुझे भाया वही मैंने पाया। और आगे अगर कहूं, जो मेरे रास्ते में आया, जो मेरे रास्ते में आया उसे मैंने मार गिराया। जैसे कि रावण, उसे मैंने मार गिराया। तो ये हमारे व्यक्तित्व के उस रूप को दिखाता है जहां पर एक इंसान एक रावण के रूप में दिखाई पड़ता है, इस तरीके का। तो जहां पर आप अपनी इच्छाओं के आगे अधीन हो गए, अपनी इच्छाओं के अधीन, जहां पर आप बिल्कुल अनरीजनेबल है, आपको बस जो चाहिए वो चाहिए, वो कितना सही है नैतिकता के आधार पे नहीं, your least bothered, आपको उसकी लोक लाज जग की कोई परवाह नहीं। तो जितने भी लोग आपराधिक प्रवृत्ति के हैं, जो कभी इंसानी रिश्तों को शर्मिंदा करते हैं, वो सभी लोगों में इड हावी हो जाता है, उनमें रावण भारी पड़ जाता है। और दूसरा है आप लोगों का ईगो।
ईगो वो है जो कि बायोलॉजिकल नहीं है। जैसे इड जो है, अगर इसका नेचर देखें तो ये बायोलॉजिकल है, इसको देखें तो ये अपने आप में साइकोलॉजिकल है, इसको हम देखें तो ये अपने आप में सोशल है, जो मोरालिटी के साथ चलता है। तो जो साइकोलॉजिकल है ये ईगो, इसका काम है संतुलन बनाना। संतुलन बनाना, किन दोनों के बीच में संतुलन बनाना है, इसका काम है। एक पलड़े में इड है, एक पलड़े में सुपर ईगो है। इन दोनों के बीच में एक बैलेंस को बनाए रखना। अब इस बैलेंस को बनाए रखने के लिए इसको हमेशा इस बात पर देखना होगा कि समाज के क्या मानदंड है। तो व्यवहार ऐसा किया जाए जिसमें अगर आपको अपने मन की इच्छा पूरी भी करनी है तो उसको समाज के स्वीकृत रूपों में की जाए। अगर मैं एक एग्जाम्पल दूं, आप लोग बड़े हैं तो आप समझ सकते हैं। बहुत से लोग आपको नाम से तो बहुत अच्छा कहते हैं, जैसे कि आपका एक नाटक आता है भाभी जी घर पर है, तो क्या उसमें जो व्यक्ति कहता है भाभी जी घर पर है, क्या उसकी भावना सच में लक्ष्मण जैसी है? नहीं, वो बुरी निगाह रखता है, लेकिन अब वो इस चीज को बुरे रूप में नहीं कहेगा। वो समाज में जो स्वीकृत रूप है उस रूप का इस्तेमाल करेगा और अंदर से जो उसकी इच्छा है नजदीकी पाने की, उसको भी पूरा करने की कोशिश करेगा। ऐसे बहुत से समाज में आपने राक्षस देखे होंगे जिन्होंने बहुत सुंदर सा रूप ओढ़ा हुआ है, लेकिन अंदर उनकी गंदगी छुपी हुई है। तो वो है ईगो, जहां पर आप समाज के सामने अपनी बहुत अच्छी साफ सुथरी छवि बना के चलते हो। हमारे YouTube पर भी काफी इसी चीज का प्रचलन है कि आप अंदर से कैसे भी हो, पर आपको बाहर से अपनी छवि बहुत अच्छी बनानी है। आपको बेटा कहने वाले, आपको सपोर्ट करने वाले बहुत से आपके माए बाप यहाँ पर बन जाते हैं, पर क्या असल में वो इतने सच्चे होते हैं, वो वक्त ही बताएगा। उसके बाद आते हैं सुपर ईगो पर। सुपर ईगो कहता है जो कि आपकी एक मॉरल ब्रांच है, यानी कि हमारे मन की नैतिक शाखा, मन की नैतिक विमा, जो हमें ये बताती है क्या करे क्या ना करे, जो कहती है क्या करे क्या ना करे।
और अगर हम ऐसा कर लेते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए तो ये हमारे को दोषी करार देती है और फिर हमें ग्लानि, गिल्ट की भावना देती है। और एक है क्या करें, अगर हम कर देते हैं तो ये हमारे को हीरो बनाती है, ये हमारे को अच्छा बना देती है हमारी ही नजरों में। तो इस प्रकार ये हमें पुरस्कृत करती है। जब आप अपनी अंतरात्मा को फॉलो करते हैं, आप रेड लाइट पर गए, अगर आपने किसी की मदद नहीं करी, किसी ने आपको मदद के लिए गुहार लगाई और आपने उसकी मदद नहीं करी, अपने आप को कोई भी रीजन दे दिया, अगर मैंने इसकी मदद कर दी तो क्या मैं ही बैठा हूँ, बाकी लोग नहीं हैं, क्या ये सही समय है, कुछ ना कुछ अपने आप को लॉजिक देकर आप वहां से निकल जाते हैं, क्योंकि वहां पर आपका ईगो हावी हो गया जिसने आपको लॉजिक देना शुरू कर दिया। अकेले आप ही तो हैं, सबका ठेका आपने थोड़ी उठा रखा है। लेकिन कहीं आगे चलकर अगर आपके अंदर आपकी इनर कॉन्शियस को कुछ प्रिक करता है, आपकी आत्मा को कचोटता है, तो वो आपकी सुपर ईगो है। वो हो सकता है आपके मन में ग्लानि की भावना लाए और ये ग्लानि की भावना शायद आपको मजबूर कर दे कि आप अपनी गाड़ी को घुमाकर पीछे उस व्यक्ति को ढूंढें जो आपसे मदद मांग रहा था, और उसको मदद देने के बाद आपको जो एहसास होगा सुख का, तो वो सुपर ईगो है जो आपको रिवॉर्ड देती है। और जब तक आप अपने कर्तव्यों से मुंह फेरते हुए चले आते हैं, बड़ी बेरुखी से अपने आप को कुछ लॉजिक देकर अपने आप को सेटिस्फाई कर कर आ जाते हैं, तो सुपर ईगो आपको ग्लानि की भावना देती है। हमारा व्यक्तित्व किस प्रकार का है वो इन्हीं तीनों पे निर्भर करता है कि कब हम में इद्म हावी होता है, कब ईगो, कब सुपर ईगो। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि अगर आप एक बैलेंस Personality के स्वामी हैं तो आपके लिए क्या कहना सही होगा? Your ego is more dominant than your id, your super ego subsides your ego, your ego is a servant to your id, और your ego is predominant in your personality. तो आपका आखिरी वाला आंसर बनेगा, यदि आपका अहम, आपका ईगो सबसे ज्यादा सशक्त है तो आपकी Personality सबसे अच्छी मानी जाएगी। क्योंकि अगर आप इद्म पर है तो भी हो सकता है आप बहुत कुछ समाज में खो देंगे, क्योंकि आपकी राक्षसी इच्छाएं हैं। और सुपर ईगो में कहीं ऐसा ना हो जाए कि आप इतना अच्छा कर जाएं कि कभी-कभी वो लोग भी मर जाते हैं जिन्होंने बहुत अच्छा किया होता है। अनसंग हीरोज की तरह वो बलि के बकरे बन जाते हैं।
और ईगो वाले लोग वो होते हैं जो बहुत अच्छे से ऐसा काम कर जाते हैं कि अपनी इच्छाओं को, भौतिकता के सुखों को भी भोगते हैं और समाज के सामने एक बहुत अच्छी भूमिका के रूप में, एक बहुत अच्छे रोल के रूप में सामने आते हैं। तो सबसे बैलेंस Personality वही है जहां पर ईगो आपका सर्वोपरि है। ये कंसेप्ट था इनका इन तीनों चीजों को लेकर। उसके बाद है आप लोगों की साइकोसेक्सुअल स्टेजेस। ये बिल्कुल आपकी बुक में दे रखा है जो मैं अब लिखने लगी हूँ। ये 5 स्टेजेस है। पेपर में ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से है अगर सिगमंड फ्रायड का आएगा, क्योंकि 5 स्टेजेस है, हर शिफ्ट में अलग अलग रूप में पूछेंगे। अगर सिगमंड फ्रायड को ही आधार बना के एक दिन के अंदर जो 3 शिफ्ट होती है उसमें यही ट्रेंड होता है कि जिन क्वेश्चंस को आपने पकड़ा है उसी के ही टाइप्स को बदलोगे। तो अगर सिगमंड फ्रायड का पकड़ा है तो तीनों को अलग अलग स्टेज मिलेगी। अगर पूछा है उन्होंने फोर्सेस के बारे में तो तीनों शिफ्ट को, एक को इड मिलेगा, एक को ईगो, एक को सुपर ईगो। तो आपका जो क्वेश्चन पेपर सेट किया जाता है उसमें जो सेम डे में 3 शिफ्ट होती है उनके अंदर जो पहली शिफ्ट को पेपर आएगा वैसा ही पेपर बाकी की 2 शिफ्ट को आएगा, यानी कि बस थोड़ी सी चीजें हिलेंगी, सेम नहीं होगा, बस थोड़ा कंटेंट का जो लेवल है, डिफिकल्टी लेवल है, वो वही रहेगा। अब बढ़ते हैं आपकी स्टेजेस के ऊपर। पहली स्टेज दे रखी है आपकी ऑरल स्टेज। मैंने एप्लीकेशन पे करना चाहा था और आपके साथ भी वही चीज कर रही हूँ कि आप थोड़ी मेहनत करते हुए इस चीज को इस प्रकार लिखिए कि कौन से नंबर की अवस्था है, अवस्था का क्या नाम है, अवस्था की क्या आयु है, अवस्था में लिबिडो कहाँ पर सर्वोपरि है और उस अवस्था का विवरण किस प्रकार से होगा। तो आपने यहाँ पर बिल्कुल इस प्रकार करना है। पहले नंबर की अवस्था कौन सी है, उस अवस्था का नाम, उसकी आयु, उसमें लिबिडो का कौन सा स्थान है, साइट ऑफ लिबिडो आपकी क्या बनेगी और उसके अकॉर्डिंगली आपकी Personality किस प्रकार की हो सकती है, उस Personality का डिस्क्रिप्शन किस प्रकार का होगा। बाकी तो इसमें बहुत डिटेल है, पर if I keep myself restricted to the level of your exam, I will not be going into the details of the personality type कि लिबिडो के आधार पे आप किस प्रकार के व्यक्ति बनेंगे। तो सबसे पहला है आप लोगों का ऑरल स्टेज को लेकर। तो अवस्था का नाम है आपका मुखा अवस्था, अंग्रेजी में कहें तो ये ऑरल स्टेज कहलाएगी।
इसमें जो आयु है वो आपकी जन्म से 2 साल है। आप लोगों की आयु जो अब तक मैंने लास्ट बैचेस में लिखवाई है वो NCERT की लिखवाई है, तो NCERT में थोड़ा अलग है एज को लेके, आपको यहाँ पर NIOS को ही फॉलो करना होगा। पर हाँ, जो बातें मुझे ठीक नहीं लगती, मैंने सब तरफ कंफर्म करा, वो चीज़ों को मैं चाहूँगी कि आप करेक्ट करिएगा। तो यहाँ पे जो 5वें नंबर की अवस्था है उसका नाम फिक्सेशन दे रखा है, वो मेरे अकॉर्डिंगली उसका नाम जेनाइटल होना चाहिए। तो ये चेंज आप कर लीजिएगा, क्योंकि जितने भी प्रश्न पूछे गए कहीं पर भी फिक्सेशन स्टेज का ऑप्शन नहीं दिया गया, वही 5वीं का दिया गया जो आपको हर किताब में मिलेगा। फिर भी रेफर करने के लिए आप 12th class की पहला वाला चैप्टर, सेकेंड नंबर का चैप्टर है सेल्फ एंड Personality, उसमें चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्टेजेस इस प्रकार आपने लिखनी है। और लिबिडो का स्थान लिखने का मतलब होता है कि जहां से आप अपनी इच्छाओं को पूरा करते हैं, क्योंकि अगर लिबिडो है तो लिबिडो के साथ जो चल रही है शक्ति वो इड की इच्छा है, यानी कि इद्म है, तो ये उस इच्छा को पूरा करेगा ही करेगा। तो ये अपनी इच्छा को कैसे पूरा करता है, तो यहाँ पे बोला जाता है कि ये जो बच्चा है स्तनपान के द्वारा अपनी कामुकता को शांत करता है, अपनी लिबिडो को, अपनी कामुकता लिबिडो को शांत करता है। और इसे शांत इसलिए करना है क्योंकि ये जो आपका लिबिडो है इसको इसी तरीके से दिया गया है कि ये आपको एक इरोस यानी कि जो आपकी जीवन ऊर्जा है उसके साथ जुड़ा हुआ है। और अगर आप इसको पूरा नहीं करते हैं तो आपके अंदर जो एक मृत्यु आ सकती है, जो आपका एक थैनाटॉस है, तो वो आप में आ जाएगा। तो जिन लोगों में लिबिडो सेटिस्फाई हो जाएगा वो आगे चल के थोड़े बैलेंस रहेंगे, लेकिन जिनमें नहीं हो पाएगा तो उसका असर उनकी ताउम्र उनके व्यक्तित्व पे दिखेगा। यानी कि जो बात सिगमंड फ्रायड ने बोली कि जो भी आपको बनना है उसमें आपके जीवन के आरंभिक अनुभव, जो आपके पास एक्सपीरियंसेस है, जो आपके 5 साल तक की उम्र के है, वो बहुत मैटर करते हैं। तो जिन लोगों का लिबिडो मुखा अवस्था में संतुष्ट नहीं हो पाता है वो आगे चल के Personality उनकी कुछ अलग प्रकार की बनती है। तभी इन्हें कहा गया कि एबनॉर्मल साइकोलॉजी के इनको फादर कहा गया। तो वो Personality में किस प्रकार की एबनॉर्मेलिटी दिखती है, वो लोग बहुत ज़्यादा बोलते हैं, सामने वाले को बोलने का मौका ही नहीं देते।
यानी कि मुझे जो कहना है बस मैं ही कहूंगी, मेरा ही राज चलेगा, मैं आपकी बात सुनूंगी ही नहीं। तो इसका मतलब यही हुआ कि आप अपने मुख की उस अवस्था को जो समय रहते पूरा नहीं कर पाए जो उस अवस्था का था, तो एक विकार के रूप में अब ये आपके व्यक्तित्व का अभिन्न अंग बन जाएगा। Yours will be an abnormal personality which will be predominantly defined by your oral disorders. उसमें हो सकता है अगर आप खाना खाते हैं तो आपका जितना भी मुंह खुल सकता है, इतना बड़ा मुंह खोलकर आपको लगता है कि प्लेट का सारा खाना मैं खा लूं। किसी शादी ब्याह में जाते हैं तो आप लोग ऐसा खाना मान लीजिए किसी ने डाला शादी की प्लेट में कि लगे किसी पूरे परिवार का खाना इस प्लेट में आ गया, लेकिन वो व्यक्ति अकेला खुद खाना चाह रहा है, खाया नहीं जा रहा है, पेट उसका कह रहा है छोड़ दे, लेकिन ये जो बन चुका है ऑरल, वो जो लालच है, वो जो नजर नहीं भर रही है खाने को देखकर, यानी कि वो जो राक्षसी इच्छा है वो हावी हो चुकी है। तो ये आपकी Personality में रहता है, पर ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, ऐसा सिगमंड फ्रायड कह रहे हैं। इसी प्रकार आप आगे की स्टेजेस का बना सकते हैं। दूसरे नंबर पर दे रखी है आपकी गुदा अवस्था, एनाल स्टेज। यहाँ पे भी उम्र दे रखी है आप लोगों की 2 से लेकर 3 साल तक। यहाँ पर जो एनस, जिसे मलमूत्र का स्थान कहा जाता है, वहां पर जिस प्रकार कोई मसल्स रिलैक्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और आपका मलमूत्र बाहर आता है, उसी तरह से एक आनंद की भावना को पाता है। वो भावना बिल्कुल वही लिबिडो की है, पर अब उस लिबिडो को मुंह से शांत ना करके आप अपने मलमूत्र निकासी तंत्र की सहायता से उस लिबिडो के सुख की प्राप्ति करते हैं। तो यहाँ पर लिबिडो का स्थान बदल जाएगा। यहाँ पे भी Personality में अलग अलग तरीके के टाइप बनते हैं, पर वो पेपर में आपसे नहीं पूछा जाएगा कि आप एनाल रिटेंटिव हो या आप एनाल एक्सपल्सिव हो। कुछ लोग जो सफाई के प्रति बहुत ज़्यादा ऑब्सेस हो जाते हैं, कुछ ऐसे जिन्हें सफाई का कोई ध्यान नहीं, तो वो सभी लोग इसी Personality की अवस्था के ऊपर रुक जाते हैं, जिसे सिगमंड फ्रायड ने <clears throat> fixation नाम दिया, पर आपकी बुक में फिक्सेशन स्टेज को नाम दे दिया, जिससे मैं एग्री नहीं करती। बाकी के 3 के ऊपर भी आप इसी तरीके से बना सकते हैं। तीसरा वाला आपका फैलिक कहलाएगा, जिसे गुदा अवस्था कहेंगे।
इस गुदा अवस्था में सबसे इंपॉर्टेंट जो पेपर में पूछ लिया जाता है वो है इलेक्ट्रा। फैलिक का नाम गलत लिखा गया है, ये आपका लैंगिक अवस्था होगा, फैलिक का लैंगिक अवस्था। बच्चा यहाँ पर अपने कुछ प्राइवेट पार्ट्स को टच करते हुए उसको लिबिडो का जो एक सुख है वो प्राप्त होता है। यहाँ पर इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स है और ऑडिपस कॉम्प्लेक्स है। यहाँ पर इड इतना हावी है कि बच्चा अपने पेरेंट्स के प्रति इस प्रकार का भाव रखता है। अगर इलेक्ट्रा है तो जो लड़की है उसका पिता के प्रति एक आकर्षण है, पिता के प्रति आकर्षण है, और यदि यह आकर्षण लड़के का माँ के प्रति होगा तो वो ऑडिपस कॉम्प्लेक्स होगा। अब इसकी जो डिटेल है वो ग्रीक माइथोलॉजी के अंदर है, जहाँ पर ऑडिपस नाम के राजा की कहानी है। पर पेपर में इतना नहीं पूछना, मेरे अगर डिटेल जानना चाहो तो पुराने बहुत वीडियोस है जिसमें मैंने एक एक साइकोलॉजिस्ट के ऊपर क्लास करी हुई है, तो जिनको डिटेल में पढ़ना हो वहां से पढ़ सकते हैं। उसके बाद आप लोगों के लिए चौथे नंबर के ऊपर आ जाता है लेटेंसी स्टेज। लेटेंसी को सुप्ता अवस्था कहा जाता है, इसे सुप्ता अवस्था कहा जाता है, जो कि 6 साल से शुरू होती है और प्यूबर्टी तक, जो कि आपकी बुक में 12-13 साल तक का दे रखा है। वैसे इसको प्यूबर्टी हम वह संधि कहते हैं। यहाँ पर सुप्ता अवस्था का मतलब ये है जहाँ लिबिडो निष्क्रिय हो गया, मतलब इनएक्टिव हो गया, निष्क्रिय हो गया। ये निष्क्रिय इसलिए हो गया कि यहाँ पर सुपर ईगो जब कचोटने लगती है कि अपने माता पिता के प्रति इस प्रकार का भाव रखा गया, तो तब जाके बच्चों में एक ऐसी भावना आती है कि हमें ये गलत लगा, हमें नहीं करना चाहिए था, तो वो अपनी लिबिडो की ऊर्जा को खेलकूद में निकालते हैं। इसीलिए इसमें जो उम्र दे रखी है उसे हम मिडल चाइल्डहुड से रिलेट करते हैं और हम इसको प्ले स्टेज कहते हैं। तो प्ले स्टेज वर्ड के बहुत गहरे मायने हैं, वो मायने आप सिगमंड फ्रायड के सिद्धांत से भी ले सकते हैं, जहां पूरा का पूरा लिबिडो की जो ऊर्जा है, काम ऊर्जा है, वो खेल कूद में निकाल दी गई है। और पांचवे का नाम बनना चाहिए जेनाइटल, जिसको जनेन्द्रिय अवस्था कहा जाए, पर बुक में यही पॉइंट आप लोगों का फिक्सेशन दे रखा है, जनेन्द्रिय अवस्था। यहाँ पर कंसेप्ट आ जाता है कि आप में एक मैच्योरिटी आ गई है कि होमोसेक्सुअल और हेट्रोसेक्सुअलिटी अपने आप में क्या है, यानी कि कहीं ना कहीं एक सेक्सुअल मैच्योरिटी आ जाती है जो बच्चों में एडोलेसेंस से आगे पूरे जीवन तक रहती है। और हमें पता चलता है कि किस प्रकार लिबिडो को एक समाज के स्वीकृत रूप में शांत किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर जहाँ मैरिज एक इंस्टीट्यूशन के रूप में है, जहाँ पर आप अपनी इच्छाओं को एक सोशली अप्रूव्ड या सोशल लाइसेंस के साथ इन चीज़ों को बड़ी मैच्योरिटी के साथ करते हैं और इस आनंद के साथ मिली जिम्मेवारियों का निर्वाह करते हैं, तो आप में एक मैच्योरिटी आ जाती है। इसे कहा गया जेनाइटल स्टेज। तो ये आप लोगों की सिगमंड फ्रायड की स्टेजेस थी। बाकी इससे आगे भी चैप्टर है पर आपकी बुक में डिस्कस नहीं किया हुआ ईगो डिफेंसिव मैकेनिज्म, मैंने एप्लीकेशन पे ये करा रखा है। और जो बच्चे यूट्यूब पर इसको देखना चाहेंगे, आप मेरा नाम टाइप करेंगे ego defensive mechanism by Aanchal, तो आपके सामने वीडियोस ओपन हो जाएंगे। इन्हें हम कहते हैं अहम रक्षा युक्तियां। अहम रक्षा युक्तियां इसमें बहुत सारी हैं। पेपर में किसी एक आध शिफ्ट में एक आध क्वेश्चन पूछा गया है, पर हाँ आपकी बुक में एक लाइन जरूर लिखी मुझे मिली, इस कारण मैंने एप्लीकेशन पे सारी कराई है। आपकी बुक में लिखा हुआ है सब्लिमेशन, जो अपने आप में एक पॉजिटिव अहम को रक्षा करने वाली युक्ति है, जो अपने आप में एक पॉजिटिव ईगो मैकेनिज्म है, जहां पर आप अपनी चीजों को, अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए कोई बहानेबाजी नहीं करते, बल्कि आप एक सकारात्मक कदम उठाते हैं अपनी चीजों को, कमजोरियों को पहचानते हुए। तो जहाँ पे सब्लिमेशन है उसके मायने हैं जहाँ पर आपने अपने लिबिडो को एक सही राह दी, एक कंस्ट्रक्टिव राह दे दी। अगर आप में बहुत गुस्सा है तो आपने उस गुस्से को जाके अपने खेलकूद के मैदान में निकाल दिया, तो वहां पे आपने अपने गुस्से की जो अग्नि थी उसको एक सकारात्मक दिशा में मोड़ दिया, तो वो अपने आप में सब्लिमेशन कहलाएगा। तो इसे मैं कहूँगी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो एग्जामिनर आपके क्वेश्चन बना रहे हैं वो उन्हीं चीज़ों के ऊपर ज़्यादा प्रश्न आ रहे हैं जो किताब में लिखा है। तो किताब का लिखा एक एक शब्द आपको आइडिया देता है कि आपके प्रश्न कहाँ से बनकर आएंगे। वीडियो को मैं यहीं पर ही ओवर करना चाहूँगी और जो भी बच्चे मेरे इस वीडियो को पहली बार देखें उनसे मेरा अनुरोध होगा एक बार एप्लीकेशन को ज़रूर विजिट कीजिएगा। वीडियो के description बॉक्स में एप्लीकेशन का लिंक होगा, Brain Enrichment Academy, जिसे आप गूगल पर जाके, प्ले स्टोर पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और उसमें 506 जो मैंने किताब करवाई है, इस एक किताब को करवाने में ही, इसी एक किताब को करवाने के अंदर हमने जो समय लगाया है, जिसके अंदर 4 ब्लॉक्स हैं, 13 यूनिट्स है। ये लेंथिएस्ट बुक थी आपकी और इसमें काफ़ी आपका पार्ट 30% सिलेबस यहाँ पे कवर हो जाता है। इसके अंदर हमने 250 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस करे होंगे और 7 आप लोगों के यहाँ पर टेस्ट हुए हैं इंक्लूडिंग these question. और कल मंडे यानी कि कल 21 अगस्त को, if I am not mistaken tomorrow is 21 August, तो आप लोगों का यहाँ पर एक प्रॉपर टेस्ट होगा जिसमें 50 क्वेश्चन होंगे और उसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी। आपको अपनी परफॉर्मेंस को जज करना होगा कि पहले जब आपका मैंने यूनिट वाइज या ब्लॉक वाइज टेस्ट लेती गई और जब इस पूरी किताब को इकट्ठा करवा रही हूँ जिसमें मैंने इस किताब को भी पूरा नहीं माना है, इसको भी सप्लीमेंट किया है। इस किताब में बहुत सारी चीज़ों को सप्लीमेंट करने के लिए मैंने प्री नेटल डेवलपमेंट पढ़ाया है। इसके अंदर ड्यूरिंग बर्थ क्या क्या चीज़ें हैं उसके बारे में बात करी है। जितने भी सिद्धांत है उन सिद्धांतों में जहाँ एक शब्द आया उस पे पूरे सिद्धांत को कितना करना है वो सब करवाया है। तो ऑलमोस्ट अगर मैं कहूँ तो 70 प्लस आवर्स, 70 घंटों से ज़्यादा समय इस एक किताब को दिया गया है। पर हाँ, इसको करने के बाद आप लोगों को खुद ये कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि अगर आप कोई भी PYQ follow करते हैं और जो भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं उन्हें किसी भी प्रकार की टेस्ट सीरीज को खरीदने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी क्वेश्चन जो भी मैंने आप लोगों को करवाए हैं या टेस्ट में दिए, डेली प्रैक्टिस में दिए, हाथों से बनाकर दिए, उससे बाहर आपका पेपर नहीं जाएगा। सो एक बार आप लोग एप्लीकेशन को विजिट जरूर कीजिएगा। नमस्कार।